तो हेलो फ्रेंड गुड मॉनिंग कैसे आप लोग घुब आप सब बढ़े होंगे और आपकी तियारे भी जोड़ सोरों से चल रही होगी तो आज हम आए हैं उत्राखन के लेक्चर के शाथ उत्राखन में हम उत्राखन की संस्कृति को पढ़ रहे थें as you know और उत्राखन की संस्कृति में आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उत्राखन की बोलियां जिसमें हम कुमावनी और गडवाली बोली को डिसकस करेंगे वैसे ये topic syllabus में हिंदी में दिया गया है बट हिंदी का syllabus या हिंदी की classes आप देख रहे होंगे उधर मैंने ये पढ़ाया नहीं था तो इस syllabus को मैं उत्राखन के संस्कृति का syllabus मानता हूं और उत्राखन का culture ही है ये गड़वाली कुमावनी तो इस गड़वाली कुमावनी को हम उत्राखन के culture के भिहाब पर पढ़ने वाले है ठीक है तो बेसिकली ये गड़वाली कुमावनी कहां पूछा जाता है हिंदी में पूछा जा रहा है वैट हम इसे कहां पर पढ़ रहे हैं उत्राखन की संस्कृति में यहां से बीपीडियो के पेपर में भी question आये था हम इसे दो हिस्सों में पढ़ने की कोसिस करेंगे first of all कुमावन and second of गड़वाली बोलिया इन बोलियों को कितने भाग है कितने भागों में बाटा गया है किस भाग के अंदर कौन कौन सी बोलिया आती है इन सब को पढ़ने की और देखने की कोसिस आज हम करने वाले सबसे पहली heading लिखेंगे कि कुमावनी बोली कुमावनी बोली में क्या चीज़े हमें देखने के लिए मिलती है उन चीज़ों को समझने की कोसिस करते है सबसे पहली heading होगी आज आज आपकी उत्राखंड की बोलियों में कुमावनी बोली कुमावनी बोली से हमको क्या चीज़े याद दखनी है पहले one liner fact में मैं बात करने वाल हूँ चार one liner fact इसका विकास अगर बोली की बात करूं में इस बोली का विकास इस बोली का विकास किस से हुआ है बटाओ इस बोली का विकास सौर सैनी अभभरन सेवा है अगर question आएगा कुमावनी बोली का विकास की सेवा है तो कुमावनी बोली का विकास की सेवा मेरे दोस्त सौर सैनी सेवा है आपके सामने बोट पे लिखा हुआ है दूसरी बात हमें कुमावनी बोली के बारे में क्या पता चलती है यह खड़ी बोली से बड़ी मिलती जूलती है खड़ी बोली आपने देखियोगी तो question आएगा खड़ी बोली और हिंदी से यह बहुत प्रभाईत है तो ध्यान रखना कुमावनी किस से प्रभाईत है खड़ी बोली से अधिक प्रभाईत है जैसे खड़ी बोली के टर्मिनलाजी होगी हल्किफुल की टर्मिनलाजी इनकी भी होगी तो question आएगा वही कुमावनी बोली किस से प्रभाईत है किस बोली से परभाई थे तो खड़ी बोली से परभाई देखने के लिए मिलती है कहीं ने कहीं ख़ली बोली का परभाई इसमें देखने के लिए मिलता है and the third one इस बोली में similarity भी दिखती है और अवधी के जैसी अगर question आएगा कि कुमावनी में किस बोली के जैसे समानता देखने के लिए मिलती है तो अवधी के जैसे इसमें समानता देखने के लिए मिलती है तो तीन चार चीजे आपको one learner question देखने के लिए मिला and the last one fact आपको याद अखना है इसी कुमावनी को पहाड़ी हिंदी के नाम से भी जाना जाता है इसी को किस नाम जाना जाता है पहाड़ी हिंदी भी कहते है तो हम उत्राखन की बोलियों में कुमावनी और गड़वाली के mainly fact पढ़ने वाले है कुमावनी और गडवाली के fact अगर हम इसको पढ़ने की कोसिस करेंगे तो इसमें से कुछ चीज़े हमें पता चलती है और क्या चीज़े हमें पता चलती है वो देखो इस बोली का विकास सौर सैनी से हुआ है खड़ी बोली से अधिक परभाइत देखने के लिए मिलती है मतलब खड़ी बोली से कहीं न कहीं परभाइत होगी impactful होगी अवधी की जैसे समानता देखने के लिए मिलती है अब अवधी बोली तो मुझे बोली नहीं आती है ना मुझे कुमावनी आती है बट कहीं न कहीं ये अवधी के जैसे समानता इसमें देखने के लिए मिलती है और इसी कुमावनी बोली को पहाड़ी हिंदी के नाम से भी जाना जा सकता है ये थी आपके पहली स्लाइड जिसमें चार वन लैनर क्वेशन आपको देखने के लिए मिले तो ये बहुत important आपके लिए होने वाला है अब यहां से हम जो पढ़ेंगे आगे कुमावनी बोली को तो मैं अपने हिसाब से तो पढ़ाऊंगा नहीं आपको हमने भी किताब उसे पढ़ा है किताब उसको किसना किसना लिखा होगा तो एक राइटर है जिनका नाम है तिरलोचन पांडे जी अंदर भी चार वर्गों के अंदर भी कितनी बोलिया है बारा बोलिया है तो देखो यहां से क्या question बन क्या था है पहला question आता है कि कुमावनी बोली का वर्गी करण किसके द्वारे किया गया है तो कुमावनी बोली का वर्गी करण मेरे दोस्त किसके दोरह किया गया तिलो चनपांडे जी दोरह किया गया क्वेस्टन ये पूछा जा सकता है कुमावनी बोली का वर्गी करण कितने वर्गों में किया गया है तो आप बोलोगे कुमावनी बोली का वर्गी करण चार भागों में किया है और आप ता डेट पूछा जा सकता है कि कुमावनी बोली का वर्गी करण चार भागों में भी किया गया है तो भई कितने वर्गों कितनी बोलियों में बाटा गया इनको याद करने की एक कला होगी तो याद जीके को या तो आप रटलो या तो आप जीके को समझ को याद कर लो तो इनको ऐसा याद करेंगे ऐसा याद करने वाले हम इनको इनको याद करेंगे हम पूर्वी कुमाओं उन्होंने जो चार भाग माटे ना तो ऐसे बाटे पूर्विय कुमाओ, फिर बाटा होगा उन्होंने पस्सिमी कुमाओ, फिर बाटा होगा उन्होंने उत्तरी कुमाओ, और फिर बाटा होगा उन्होंने दक्सनी कुमाओ, यही तो बाटा होगा, तो question आएगा भई, यहां से बी पीडियो के paper में question आ भी चुका में बाटा है पर कौन-कौन से चार भागे बही हो तो आपके सामने बょोट प्रे लिखे है तो ये चार भाग आपको आराम से याद हो जाएंगे सबसे पहले कुमाओनी के याद करने हैं कुमाओनी के आपके पास चार बोली आए, पहली बोली का नाम है सौरियाली, दूसरी बोली का नाम है सीरियाली, तीसरी बोली का नाम है असकोटी, एंड लास्ट वन बोली का नाम है कुमया, ये भी एक बोली है, हलकफुल का नेम में चेंज हो सकता है, क्योंकि मुझे कुमावनी तो आती नहीं है तो जितना जितना मैं पढ़ पाया हूं उतना उतना मैं आपको बता दूँगा तो पूरवी कुमावनी बोली के अंदर कितनी बोलिया है तो कुमावनी बोली के अंदर पहले चार भाग है चार पार्ट्स है उन चार पार्ट्स के अंदर भी टोटल कितनी बोली है पर important और मुस्किल question क्या है एक बोली यहां से देगा एक यहां से देगा एक यहां से देगा एक यहां से देगा बोलेगा पूर्वे कुमावनी के कौन सी वाली बोली है यहां से बड़ा important question मनता है और मैं गारेंटेट बोल रहो हूँ आप लोगों ने इससे पहले भी यह चीजे पढ़िए बस problem यही है आप लोगों के साथ आपने पढ़िए आपने याद नहीं किया है अपकी बार हमको चीजे याद करने है लिखना ही लिखना नहीं उनके साथ याद भी करना है हमने क्या याद करना है कि कुमावनी को कौन बारता है तिल लोचन पारने कितने भागों म पूर्वी कुमाओ, पूर्वी कौम ने क्या आएंगे सौरियाली, सीरियाली, असकोटी, कुमाईया सौरियाली, सीरियाली, असकोटी, कुमाईया अब आप हमसे पढ़ रहे हैं तो कुछ extra factor उनमें लिखने पढ़ेगा और एक बोली है यहाँ पे असकोट, असकोट तो Wildlife Century भी पढ़ा हैं अपने सबसे जादा कस्तूरी में रखपा है जाते, 1986 में बना था असकोट के बारे मैं बहुत भार पढ़ाभी चुका हूँ तो यहाँ पे एक बोली है असकोटी और इस असकोटी बोली में आपने पढ़ना है, question आएगा कुमावनी की किस बोली में नेपाली का परभाव देखने के लिए मिलता है, इंपॉर्टन करके क्या चीज समझना ये आपकी, अगर question आएगा कुमावनी की किस बोली में नेपाली भासा का परभाव देखने के लिए मिलता है, तो नेपाली भासा का परभाव देखने के लिए आपको किस में मिलता है मेरे दोस्तों, असकोटी में देखने के लिए मिलता है, तो यहां से extra fact आपके सामने ये समझ में आता ह दूसरा है पस्मी कुमाओं, पर हम पस्मी कुमाओं को तो पढ़ने ही नहीं वाले हैं, हम पस्मी कुमाओं को पढ़ेंगे नहीं, हम पस्मी कुमाओं को क्यों नहीं पढ़ेंगे, अरे हमें बारा बोलियां याद करनी है, और हम तीनों को याद कर लेंगे, तो चोंती तो कम-कम बोली आए, उन तीनों में कम-कम बोली है, जैसे मैं बता रहो हो तुम वैसा याद कर लो, उत्तरी कुमाओनी में आपको एक ही चीज याद दखनी है, उत्तरी कुमाओनी में हमको एक ही बोली देखने के लिए मिलती है, जिस बोली का नाम है जोहारी, तो क्वेजन आए प्रभाव देखने के लिए मिलता है। कुमावनी की किस बोली में तिबती भासा का परभाव देखने के लिए मिलता है। कुमावनी का नक्सा अगर आप देखोगे तो कुमावनी के नक्से में सबसे दक्सिन में कौन सी हिस्सा है। उस नक्से में युएस नक्से में युएस नक्से में है की निये। तो उनको खुदी कुमावनी कमाती है तो कुमावनी किन को आती है जो ने निताल में रहते है है की ने निताल में रहते है और ये हिस्सा उत कुमावन का दक्सन है की नहीं है कुमावन का दक्सन है भई तो कुमावन के दक्सनी में आपको कौन सी बोली बोली जाएगी नैनी ताली बोली जाएगी तो कुमाउनी में कौन सी बोली बोली जाएगी आपको एक या दखना है पहली बोली का नामे नैनी ताली दक्सिन में नैनी ताले तो नैनी ताली बोली जाएगी दूसरा important करके paper में बहुत बार आता है इसका नामे रच भैसी रच भैसी भी एक बोली है जो भी दक्सणी कुमाउनी का हिस्सा है जिसके लिए नैन तलियाबी कहा जाता है इसी बोली को नैन तलियाबी कहा जाता है आप हमसे पढ़ेंगे तो extra fact जरूर देखने के लिए मिलें खुदी imagine करो कुमाउनी का नकसा imagine करो कुमाउन के सबसे दक्सण में एक जिल्ला है उदम सिंग नगर बट उदम सिंग नगर में तो जादा कुमाउनी बोली नहीं जाती है क्योंकि यह अलग-अलग religion वाले लोग रहते हैं बट ने निताल में तो ने नितलिया बोली और इस कुमाउनी के भी कौन सी कुमाउनी में दक्षनी छेतर में बोली जाती है और इसी बोली को नेन तलिया के नाम से भी जाना जाता है अब हमको क्या याद करना है अब हमको याद करना है पस्मी कुमाउनी की बोलिया पहली बात तो यह हो गई कि मेरे दोस्त कुमाउनी तोटल 12 बोलीया हैं अगर आपने ये 3 आद भी कल ली न कि सौौरियाली, सीरियाली, असकोटी कुमा हमा ये तो पूर्वी का हिस्सा हो गया जोहारी बोली बोली जाती उत्तरी में ठीके, जो तिबबती से मिलते जुलता है नेन तलिया या दक्सनी कुमाओनी में बोली जाती है नेनी ताली ये भी आप आराम से याद कर सकते हैं अजब इतनी सारी चीज़े आप आराम से याद कर सकते हैं तो आपको कोई प्राबलम भी नहीं है अब इनके अलावा कुछ भी बोली बोल देगा आपको उन सब का अंसर पस्समी कुमाओं तो होगा उन सब का अंसर क्या होगा पस्समी कुमाओं होगा और इन पस्समी कुमाओं की बोलियों को लिखने की कोसिस करेंगे खस परजिया, चो गर्खिया यहाँ पर लिक देता हूँ मैं खस परजिया चो गर्खिया फाल्दा कोटी ये पस्तमी कुमाओं की बोलिया है ये सबसे ज़ाद अभी यही है या तो यार तुम तीनों को याद कर लो चौता जो भी नाम आएगा वो यही होगा आपको याद करने की जरुत बिने पड़ेगी बड़ फिर भी आपको याद करना तो आप इनको याद कर सकते हैं अगला नाम दान पूरिया अगला नाम पच्छाई और अगला नाम गंगुई तो मैंने आपको याद करने का तरीका बता दिया है आप इन तीनों को याद कर लीजिएगा बाकी यह याद हो जाएंगे इनको count करते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे अच्छार इदर थे साथ, आठ, नौह, दस और एक इदर है ग्यारा और एक उदर है बारा तो इनको ध्यान में रख लीजिएगा नेनी ताली, रच भहसी और नेन तलिया, यह एक ही बोली है, यह अलग-अलग बोलिया नहीं है, तो ध्यान रखेंगे क्या समझ में आता है, बारा बोलिया थी, तो एक बोली तो इदर हो गई एक बोली इदर हो गई दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, और नो, दस, ग्यारा बारा तो नेनी ताल नेन तलिया एक ही बात हो गई और इसी बोली को रच भेंसी भी कहा जाता है ये फेक्ट आप याद कर सकते है तो आप आराम से कर सकते है छे चीज़े याद आराम से किती चीज़े याद हो जाएंगी बारा बोलिया याद हो जाएंगी किसने बाटा है तिल लो चलो ठीक है जहाँ पर खसपरजिया लिखा है आपको extra fact लिखना होगा खसपरजिया का तो यहाँ पर लिख लेना खसपरजिया 12 मंडल छेतर में बोला जाता है 12 मंडल छेतर में ये बोली बोली जाती है अगर question आएगा खसपरजिया बोली किस छेतर मे बोली जाती है तो खसपरजिया बोली 12 मंडल छेतर में बोली जाती है और इस 12 मंडल को कुमाओं का हिर्दय भी कहते है अगर question आएगा the heart of कुमाओं किसे कहा जाता है कुमाओं का हिर्दय कुमाओं का दिल किसे कहा जाता है तो कुमाओं का हिर्दय या कुमाओं का दिल कहा जाता 12 मंडल वाले छेतर को और खसपरजिया भी यही है पसमी कुमाओं के अंदर कितनी बोली आरी आपके पास से पूर्वी कुमाओं के अंदर कितनी आरी चार उत्तरी कुमाओं में कितनी आरी एक और दक्सनी कुमाओं में कितनी आरी है एक तो टोटल आपके पास 12 बोलिया हो गई है, इन 12 बोलियों को आप आराम से याद कर सकते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है और इन चीज़ों को याद भी कर लिजेगा नेक्स्ट, आगे अगर हम पंडने की कोसिस करें, आगे हमें कुमावनी के बारे में क्या फेक्ट देखने के लिए मिलेंगे, तो एक नाम देखने के लिए मिलता हमें, अवो मिलता माहेस्वर जोसी माहेस्वर जोसी क्या बोलते हैं कुमावनी भासा का पहला लिखित नमूना कुमावनी भासा का पहला लिखित नमूना कुमावनी भासा का पहला लिखित नमूना का अब देखने के लिए मिलता है तो ये बोलते है एक हजार पांच इस वी का देखने के लिए मिलते है मैं स्वरी जेसी एक इतिहासकार होंगे ये एक हजार पांच का एक अभी लेख हमें बताते है जिस अभी लेख का नाम है दिगांस अभी लेख और ये इसी को बोलते हैं दिगान सभी लेग कहा है पिठोर अगड में है और इस दिगान सभी लेग में क्या जानकारी देखने के लिए मिलती है महेश्वरी जोसी के नुसार कि कुमावनी भासा पहली बार लिखी कहा गई थी दिगान सभी लेग में लिखी गई थी और कब का डाटा देते हैं यह 2005-1006 में ही पहली बार कुमावनी का कुछ लिखिट साख से देखने के लिए मिलता है दिगान सभी लेग से मिलता है परन्तु एक और राइटर है जिनका नाम है योगेस चतुरवेदी बोलते हैं नहीं योगेस चतुरवेदी किसको बोलते है लिखिट साहित्या अभै चन का ताम पत्र मिलाए चमपावद से उसको मानते हैं। ये तो मायस्वरी जोसी के अनुस्वार हो गया। दूसरा कॉन राइटर है? कॉन इतियासकार है? योगेश चतुरवेदी। तो योगेश चतुरवेदी क्या भूलते हैं? 989 इस वी का अभेचंद का तामरपत्र। अभेचंदर का तामरपत्र। तो अभेचंदर के तामरपत्र की डेट क्या मिलती हैं? 989 इस वी मिलती हैं। अग्जामर पूछ रहा है suiv तो पहला अभिलेख ये प्रूप कप देखने के लिए मिलता हमें, यह मिलता हमें 2015 भी में इन केस अगर पूचता योगे सतुरवेदी के नुसार तो योगे सतुरवेदी के नुसार हमें मिलता है 989 में योगे सतुरवेदी का तामरे पत्र बोलता है, और यह तामरे पत्र किसका अभेचंद का इनका तामरे पत्र कहां से मिला है चमपावच से और दिगान से बिले कहां से मिला है पिथोरगड से ये पॉइंट आप याद कर सकते हैं अगर आपको याद करनी है नॉर्मल क्वेसन आ जाएगा कि कुमावनी बोली में साहित्य की सुरुवात कब से मानी जाती है अगर नॉर्मल सा क्वेसन आता है कुमावनी बोली में साहित्य की सुरुवात कब से मानी जाती है साहित्य की स्टार्टिंग कुमावनी बोली में कब अठारा सो ने लिखा, अठारा सो इस भी लिखा है, यह कुमावनी बोली के सुरुवात मानी जाती है, ठीक है, तो आज हमने कुमावनी बोली के बारे में आपको जानकारी दी, तो कुमावनी बोली को सबसे पहले तिल लोचन पांड ने बाटा था, चार वर्गों में बाटा था, कौन-कौन से वर गए, कौन-कौन से बोलिया, वो आपको details में समझा दी गई ठीक है, और थोड़ा, मिलते हैं आपको next वीडियो में, जिसमें पढ़ेंगे गड़वाली की बोलिया, तब तक वीडियो को देखते रहें, चीजों को लिखते रहें, चीजों को revision करते रहें, धन्यवाद